समाचार मंसूर जिले के करोट से मौहनलाल अगरवाल ने अस्पताल की बहतरीन व्यवस्ता से खुश होकर अस्पताल को दो पंखे किये दान कहा घर से भी बहतरीन व्यवस्ता देखने को मिली अस्पताल में आज जी एनेम टीसी कोविट सेंटर मंसूर से अन्य बडिजों के साथ मौहनलाल अगरवाल भी जिस्चार्ज हुए यह मंसूर जिले के तैसिल करोट के रहने वाले हैं अगरवाल कोरोना से संक्रमित होने के पश्चात पिछले छह दिनों से जी एनेम टीसी सेंटर पर भरती थे मौहनलाल अगरवाल पताते हैं कि उन्हें अस्पताल में घर जैसी व्यवस्ता देखने को मिली घर से भी बहतरीन खाना खाने को मिला दाक्टरों एम नर्सों ने समय समय पर आकर उन्हें उपचार बगान किया उन्हें हर तरह से सकारात्म कुर्जा देने का प्रयास किया और इसी की बदोलत मैं आज 6 दिन में ही कोरोना संक्रमित से मुक्त हो गया हूँ सेंटर पर इन्हें किसी भी प्रकार की व्यवस्ता देखने को नहीं मिली यहां तक कि सेंटर के सारे स्टाफ कर्मचारी ने मेरे साथ बहतर व्यभार किया मैं सेंटर की विवस्ता से इतना खुश हूँ कि खुशी के कारण में ने दो पंखे भी इस सेंटर को दान किये हैं गरोड समवाद दाता जीवान सांकला की रिपोर्ट कर दो अब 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 शानती कि बिए बिए हर टेशेंट को इतु शालिंता चरहें अब इतने बड़े प्रोग्राम में च्टा मुदा को दो वाज मित आगे मित शंबाव है लोगों को क्या बूलेंगे सतरकता रखने के लिए क्या बूलेंगे कर दो उसलते हैं रखने का बूलेंगे